सो आइए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज हम यहां पर बात करेंगे scalping trading strategy for Nifty, bank Nifty, Fin Nifty, Nifty next 50, Sensex, Bankex. आप किसी भी इंडेक्स में इसको यूज कर सकते हैं। और क्योंकि ये scalping trading strategy है इसीलिए हम यहां पर बहुत ही छोटा टाइम फ्रेम रखेंगे। 2 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे हम इस स्ट्रेटजी को यहां पर अप्लाई करने वाले हैं। Hi guys, welcome to Dhan. दोस्तों, one of the most widely used indicators not just in India but across the world by the scalpers and intraday traders is VWAP, Volume Weighted Average Price. ये बहुत सारे ट्रेडर्स का पसंदीदा इंडिकेटर है। ये पसंदीदा इसलिए है क्योंकि इसके पीछे एक मैथमेटिक्स, एक बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मूला लगा हुआ है। वो फॉर्मूला आप उसको किस तरीके से यूज करते हैं दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन वो फॉर्मूला ये कहता है कि आपका सबसे ज्यादा ट्रेड किस वॉल्यूम पे हो रहा है, उस वॉल्यूम पे आपके सबसे ज्यादा प्राइसेस का सेंटर ऑफ मास या सेंटर ऑफ ग्रेविटी लोकेटेड है। अब ये इतना स्ट्रॉन्ग फॉर्मूला है कि दो तरीकों से ये फॉर्मूला काम करता है। एक ये काम करता है मीन रिवर्जन के थॉट प्रोसेस से, एज इन जब प्राइसेस बहुत ज्यादा, अ, VWAP से बहुत दूर चले जाते हैं तो वापस करेक्ट होके VWAP की तरफ आते हैं, which is a logical thought process. ऐसा होता है। मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं। I am very sure आपने आरएसआई का नाम सुन रखा होगा, relative strength index. Relative strength index ये कहता है कि आपका आरएसआई अगर 70 से ऊपर जाता है, इसका मतलब स्टॉक ओवरबॉट है। That calls for a correction. लेकिन सवाल यह है कि वो करेक्शन अभी आएगी या करेक्शन कुछ टाइम के बाद आएगी, ये कहना बहुत ही मुश्किल है। तो हम सिर्फ ये कहते हैं कि 70 के बाद ये स्टॉक ओवरबॉट है, 30 से नीचे ये स्टॉक ओवरसोल्ड है। दैट डजंट मीन कि मैं इसको 30 के नीचे आते ही इमीडिएटली बाय कर लूंगा, नीदर डज that mean कि मैं 70 से ऊपर जाते ही इसको शॉर्ट सेल कर दूंगा, या अगर मैं ऑलरेडी होल्ड कर रहा हूं तो मैं इसमें से एग्जिट कर दूंगा। नहीं, हम ऐसा नहीं करते हैं। सो यहां पर हम करते क्या है, बेसिकली हम ये कहते हैं कि हाँ करेक्शन ड्यू है, लेकिन 70 से ऊपर एक स्ट्रॉन्ग रैली भी स्टार्ट होती है। 30 से नीचे आरएसआई जाने पर स्टॉक शार्पली गिरना शुरू हो जाता है, ऐसा भी हमने नोटिस किया है। Rather a wider population uses this thought process as a trading strategy itself. और सेम थॉट प्रोसेस आज हम VWAP के लिए यूज करने वाले हैं। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में we are going to talk about a trading strategy for scalpers. Scalping एक ऐसा ट्रेडिंग स्टाइल है जहां पर आप बड़ी पोजीशन छोटे पीरियड के लिए होल्ड करते हैं और बड़ा प्रॉफिट कमाने की कोशिश करते हैं। ये एक रिस्की ट्रेडिंग स्टाइल है जो हर किसी की साइकोलॉजी, हर किसी के इमोशनल स्ट्रेंथ को सूट नहीं कर सकता है। अगर आप इसमें कर रहे हैं तो आपको बहुत ही ऑब्जेक्टिवली ट्रेड लेने चाहिए और आपका व्यू इमीडिएटली चेंज कर पाए, ऐसा थॉट प्रोसेस आपका, इतना स्ट्रांग मेंटल थॉट प्रोसेस आपका होना चाहिए कि अगर ये मार्केट बुलिश जा रही है आप इमीडिएटली बाय कर लें, जहां पर लगे कि आप गलत हैं वहां इमीडिएटली शॉर्ट सेल करने में भी आप कतराएं नहीं। और आज की इस ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी में इसी ऑब्जेक्टिविटी को माइंड में रखते हुए हम अपने indicators और प्राइस एक्शन दोनों को एक साथ यूज करने वाले हैं। दोस्तों, indicators की प्रॉब्लम क्या है, थोड़े से लेट होते हैं। प्राइस एक्शन की प्रॉब्लम क्या है, ये जल्दी तो होता है, ये लीडिंग तो हो सकता है, लेकिन ये बहुत ही सब्जेक्टिव होता है। इसीलिए मैंने इन दोनों को साथ में क्लब किया है आपके लिए, सो that आप ऑब्जेक्टिवली जल्दी से ट्रेड ले पाए, क्योंकि indicators ऑब्जेक्टिव होते हैं लेकिन लेट होते हैं, प्राइस एक्शन सब्जेक्टिव होता है लेकिन जल्दी होता है। तो indicators मुझे ऑब्जेक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे, प्राइस एक्शन मुझे जल्दी प्रोवाइड करेगा। दोनों चीजों को मिक्स करके हम यहां पर ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बनाने वाले हैं, which is a beautiful trading strategy. आप किसी भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को एक बार चेक कीजिएगा, आपकी साइकोलॉजी को सूट कर रहा है या नहीं कर रहा, आपके रिस्क एपेटाइट को सूट कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर कर रहा है तो आप उस पर काम कर सकते हैं। दोस्तों, have you subscribe to our channel yet? If not, immediately do this, क्योंकि यहां पर हम बहुत सारे वीडियोस ऐसे लेकर आने वाले हैं जो आपको डेरिवेटिव के कॉन्सेप्ट्स, टेक्निकल के कॉन्सेप्ट्स, दोनों को मिक्स करके साथ में ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बनाना हम आपको ये भी सिखाएंगे और ऐसी रेडीमेड ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी भी आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। सो आइए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज हम यहां पर बात करेंगे scalping trading strategy for Nifty, bank Nifty, Fin Nifty, Nifty next 50, Sensex, Bankex. आप किसी भी इंडेक्स में इसको यूज कर सकते हैं। और क्योंकि ये scalping trading strategy है, इसीलिए हम यहां पर बहुत ही छोटा टाइम फ्रेम रखेंगे। 2 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे हम इस स्ट्रेटेजी को यहां पर अप्लाई करने वाले हैं। तो आइए विदाउट वेस्टिंग टाइम सबसे पहले हम चलते हैं tv.dhan.co पे और यहां पर हम रीसेंट चार्ट्स के थ्रू ये सारी चीजें आज समझने वाले हैं। 2 मिनट्स का चार्ट और ये मैंने अप्लाई किया Nifty 50 और सबसे पहले मैंने यहां पर इंडिकेटर लगाया VWAP। Nifty 50 पे VWAP नहीं लगेगा तो मैं लगा रहा हूं Nifty फ्यूचर्स पे और ये लग गया हमारा VWAP। ये इसका एवरेज प्राइस चल रहा है जबकि प्राइसेस यहां पर चल रहे हैं। रिवर्ट करेंगे मीन की तरफ, कब करेंगे अभी नहीं मालूम है, लेकिन इस पूरी रैली का फायदा कैसे उठाना है ये आज हम पता करने वाले हैं। तो दोस्तों, एक हमने लगाया है VWAP, एक हम लगा रहे हैं इसी श्योरिटी के लिए कि मार्केट का व्यू कैसा है, हम यहां पर लगा रहे हैं DMI which will tell me directional movement. यहां मैंने DMI apply कर दिया, लेकिन DMI में बहुत सारा नॉइज है, इस नॉइज को हटाना पड़ेगा। हमें चाहिए सिर्फ प्लस DI और माइनस DI, क्योंकि ये मुझे बताएगा मार्केट का ट्रेंड कैसा चल रहा है। तो प्लस DI माइनस DI बाकी सब यहां पर हटा देते हैं, लेकिन ये बहुत ही एग्रेसिव इंडिकेटर है, इसीलिए हम इसको 140 पीरियड का कर देते हैं और इसकी DX की स्मूथिंग भी मैक्सिमम लेवल पे कर देते हैं। अब ये मुझे बहुत ही कम ट्रेड देगा क्योंकि यहां पर हमें श्योर ट्रेड्स चाहिए, हमें ज्यादा ट्रेड्स नहीं चाहिए। सो दोस्तों, कंडीशंस क्या है बहुत ध्यान से सुनेंगे। हम ना तो सिर्फ VWAP पे डिपेंडेंट है, ना ही हम सिर्फ DMI पे डिपेंडेंट है, हम यहां पर डिपेंडेंट है तीन चीजों पे। पहला, अगर प्राइसेस VWAP के ऊपर है, इसका मतलब prices are on the higher side of the average, अगर एवरेज 100 है, वो 102 पे चल रहे हैं, 103 पे चल रहे हैं, मतलब वो लगातार यहां से स्ट्रेंथ गेन करते जा रहे हैं। हम इस स्ट्रेंथ का फायदा उठाने वाले हैं। हम यहां पर रिवर्सल प्ले नहीं कर रहे, हम यहां पर ट्रेंड प्ले कर रहे हैं। इसका मतलब अगर प्राइसेस VWAP के ऊपर है हम बाय रखेंगे, अगर प्राइसेस VWAP के नीचे है तो हम सेल रखेंगे। Not just this, confirmation कहां से लेंगे? कंफर्मेशन लेंगे DMI से। अगर DMI की ये ब्लू लाइन, जो मैं आपके लिए थोड़ी सी डार्क कर देता हूं, is above the orange line, it's a buy signal, but prices should also be above VWAP. Not just this, यहां पर हम प्राइस एक्शन को लेकर आएंगे, हमें चाहिए higher high higher low, and as long as the prices are forming a higher high and a higher low, rather हम हायर हाई हायर लो पे इसमें एंट्री लेंगे। आप चाहे तो इसको तब तक होल्ड कीजिए जब तक हायर हाई हायर लो बनता जा रहा है, लेकिन अगर DMI में रिवर्सल आ जाता है तो हम यहां पर पोजीशन को एग्जिट कर देंगे, या प्राइसेस अगर VWAP के नीचे आ जाते हैं तो भी हम यहां पर टेम्परेरीली प्राइसेस को एग्जिट कर देंगे, हम नई पोजीशन दोबारा से क्रिएट करने वाले हैं। तो आइए मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताता हूं कि स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट कैसे करना है। यहां पर आपके ऑरेंज लाइन DMI की ब्लू लाइन के ऊपर आ गई, मतलब DMI कहता है कि मार्केट में वीकनेस है और वीकनेस स्ट्रांग होती जा रही है। अब यहां पर प्राइसेस भी VWAP के नीचे आ गए हैं, which is again an indication कि हैवी सेलिंग मार्केट में आ रही है। ये Nifty का 2 मिनट्स का चार्ट है जो हम ट्रैक कर रहे हैं। यहां पर मुझे जैसे ही पहला लोअर लो लोअर हाई मिलता है, जो कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, मुझे यहीं पर ही मिल गया था, तो मैं यहां पर भी शॉर्ट सेल कर सकता हूं। अदरवाइज अगर मैं वेट करता हूं तो यहां पर मुझे मिलता है पहला लोअर लो लोअर हाई, इस लेवल पे मैं यहां पर शॉर्ट सेल कर देता हूं। अप्रॉक्सीमेटली 22,250 के लेवल्स पे मैं शॉर्ट सेल करता हूं। अप्रॉक्सीमेटली 22,284 का मेरा स्टॉप लॉस है, अराउंड 30 रुपीस का स्टॉप लॉस है, और नीचे गिरते गिरते मार्केट पहुंच गई है 22,155 पे। सो 22,250 के आसपास से 22,150 के आसपास 100 रुपए का नीचे हमें शुद्ध गेन मिल रहा है, 100 रुपए का हमें यहां पर प्रॉफिट मिल रहा है। scalping की हम यहां पर बात करें, यहां पर scalping में आप 10, 15, 20 पॉइंट में प्रॉफिट लेकर निकल सकते हैं, लेकिन हम यहां पर थोड़ा सा 2 मिनट्स का चार्ट इसलिए यूज कर रहे हैं, थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम इसलिए यूज कर रहे हैं सो that आपका सक्सेस रेट ज्यादा रहे, तो हम नंबर ऑफ पॉइंट भी ज्यादा ले रहे हैं। आप चाहे तो पोजीशन थोड़ी सी छोटी रख सकते हैं। अब यहां पर आप नोटिस कीजिए अप्रॉक्सीमेटली 30 रुपीस का स्टॉप लॉस, अप्रॉक्सीमेटली 100 रुपीस का टारगेट आप यहां पे बुक कर पा रहे हैं। 30 के स्टॉप लॉस पे अगर आप 40, 50, 60 पे पार्शियल प्रॉफिट बुक करते रहेंगे तो आपकी लॉन्ग टर्म अकाउंट की हेल्थ के लिए हमेशा अच्छा रहता है। The only profit that belongs to you is the one that has come to your bank account. बाकी सब हवा है, स्पेशली डेरिवेटिव्स में तो वो सब हवा है।
इसीलिए make sure to keep booking the profits. यहां पर आपका ब्लू लाइन येलो लाइन से ऊपर चली जाती है, इसका मतलब यहां पर बाय सिग्नल जनरेट हो रहा है। नॉट जस्ट दिस, यहां पर आपको अभी-अभी एक बाय सिग्नल मिला है, एक और डिप मिलके एक और बाय कैंडल मिलती है, यहां पर आप इसको बाय करेंगे, ये आपका छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा। And look at the rally, there is a sharp rally. आपको जैसे ही पहला हायर हाई हायर लो मिलता है आप यहां पर बाय करेंगे, प्रोवाइडेड आपके प्राइसेस VWAP के ऊपर हो और आपकी ब्लू लाइन ऑरेंज लाइन के ऊपर हो, जिसमें मैंने थोड़े से पैरामीटर्स को यहां पर चेंज किया है इसको और स्मूथ करने के लिए, इसका सक्सेस रेट और इंक्रीज करने के लिए। Let me show you a couple of more examples here. यहां पर आपको बाय सिग्नल मिलता है, प्राइसेस VWAP के ऊपर है, ये पूरा मार्केट साइडवेज है, यहां पर मुझे कहीं हायर हाई हायर लो नहीं मिल रहा है और मुझे यहां पर हायर हाई हायर लो मिलता है, ये लोअर लो था इसका, सो मुझे यहां पर हायर हाई हायर लो मिलता है इस लेवल के ऊपर, यहां कहीं पर मैं इसको यहां पर इस लेवल के ऊपर इसको बाय कर लेता हूं, ये मेरा यहां पर स्टॉप लॉस रहेगा या ये मेरा यहां पर स्टॉप लॉस रहेगा, और उसके बाद ये लगातार मार्केट ऊपर जाती रही है। अप्रोक्सीमेटली आज ये मार्केट सुबह यहां पर खुली, हमें सिर्फ बाय सिग्नल लेना था क्योंकि ब्लू लाइन ऑरेंज के ऊपर थी। प्राइसेस जब VWAP के ऊपर जाते हैं तो यहां पर मुझे एक माइनर बाय मिलता है और यहां देखिए जब तक ये लेवल मेंटेन्ड है ये मार्केट लगातार ऊपर जा रही है। आपने यहां बाय किया, ये आपका स्टॉप लॉस था, तकरीबन 22,240 के आसपास बाय किया, 210 अगेन 30 रुपीस का स्टॉप लॉस, और ये मार्केट गई है 328 पे, तकरीबन 80 पॉइंट तो मुझे यहां से दिख रहे हैं सीधे सीधे मिलते हुए। Let me show you one more example. यहां पर आपकी ऑरेंज लाइन ब्लू के ऊपर चली जाती है, प्राइसेस VWAP के नीचे आए लेकिन यहां पर कोई सेल सिग्नल नहीं बनाया, प्राइसेस वापस VWAP के नीचे आए, ये सवा नौ बज रहे हैं और आज के दिन में प्राइसेस ने लोअर लो लोअर हाई बनाना शुरू किया है। आप यहां कहीं पर भी शॉर्ट सेल करेंगे, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा, आप आराम से प्रॉफिट बुक कर पा रहे हैं। सो, यहां पर हम देखते हैं BankNifty पे, लेकिन हमें चाहिए BankNifty का फ्यूचर सो that VWAP हमें दिखता रहे। यहां सुबह तकरीबन सवा दस बजे के आसपास आपको यहां से रिवर्सल मिलता है। ये मार्केट ने इसी कैंडल पे आपको लोअर लो लोअर हाई भी दिया है, यहीं पर शॉर्ट सेल करेंगे, ये मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। Look at the market, approximately 47,940 पे आपको सेल सिग्नल मिला 48,070 के स्टॉप लॉस से, तकरीबन 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस, और ये मार्केट गिरी है वहां से तकरीबन 900 पॉइंट, that is massive fall. और ये तकरीबन ग्यारह बजकर नौ मिनट की बात है, इसका मतलब ये चलती मार्केट का डेटा दिख रहा है, ये कोई ओपनिंग का डेटा नहीं है। यहां पर देखिए मार्केट ने इसके बाद जब बाय सिग्नल दिया और यहां पर प्राइसेस VWAP के ऊपर ही है, यहां पर नोटिस कीजिए आपको जैसे ही पहला बाय सिग्नल मिलता है आप ले लीजिए। ये स्टॉप लॉस है, पूरे दिन में ये स्टॉप लॉस ब्रीच नहीं हुआ है और यहां पर फिलहाल थोड़ी ही देर के अंदर तकरीबन दस बजकर सत्ताईस मिनट पे इस मार्केट ने 48,150 से 48,330 तकरीबन 180 पॉइंट का अपमूव दिया है, जहां पर आपका स्टॉप लॉस सिर्फ 70 पॉइंट के आसपास का था। नॉट जस्ट दिस, अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक नहीं भी कर पाए तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप ये देखिए पूरे दिन में इस मार्केट ने आपका स्टॉप लॉस ब्रीच नहीं किया है, आपको बहुत मौके मिले होंगे अपनी पोजीशन को एग्जिट करने के लिए। Let me show you the same strategy in gold और सिल्वर। आप same strategy same time frame पे आप कमोडिटी मार्केट में भी अप्लाई कर सकते हैं। यहां देखिए, यहां आपको मिला बाय सिग्नल, प्राइसेस VWAP से ऊपर है और यहां नोटिस कीजिए लगातार बाय सिग्नल मिलते जा रहे हैं। And look at the market, approximately 87,340 पे तकरीबन 80 रुपए का स्टॉप लॉस और ये मार्केट गई है तकरीबन 400 पॉइंट ऊपर, आधा percent, which is a massive move for a scalper. दोस्तों बहुत ही कमाल की strategy है और बहुत ही ऑब्जेक्टिवली आप इस चीज को डिफाइन कर रहे हैं। And let me add one more interesting thing for you here. अगर आपको यहां पर हायर हाई हायर लो ढूंढने में परेशानी हो भी रही है तो भी नो नीड टू वरी, आप यहां पर इस कैंडल को चेंज करके हाइकन आशी बना दीजिए और हाइकन आशी की विक्स हटा दीजिए, आपको क्लियरली दिखेगा higher high higher low. Have a look here, यहां पर आपको बाय सिग्नल मिला, यहां नोटिस कीजिए। अब इसके बाद it is very easy to find out a higher high and a higher low. At least ये हायर हाई हायर लो तो क्लियरली दिख रहा है, 0 1 2 and buy above 1 with a stop loss of 2. Look at the rally, a massive one. आप सेम strategy किसी भी इंडेक्स पे या किसी भी बड़ी कमोडिटी जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, क्रूड ऑयल पे अप्लाई कर सकते हैं। And this strategy is not going to disappoint you. So friends, कैसी लगी आपको ये strategy हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और आप किस टाइप की स्ट्रेटजीज ढूंढ रहे हैं आप हमें यह भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है और ज्यादा रिसर्च करने की, और ये research eventually results into more strategies for you. And why do you need more strategies? Because the markets will keep on changing. Your risk appetite will keep on changing. आप आज scalping नहीं कर पा रहे हैं, आपका प्रोफेशन चेंज हुआ है, हो सकता है आपको कल को स्विंग trading करनी हो। So that is why we have many strategies around scalping, intraday, swing, positional and so on and so forth. आपको हमारी कौन सी strategy सबसे अच्छी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। See you in the next video. Thank you so much. Bye bye.
Investments in the securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.